हाई फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल स्नेक लवर दोस्तों तो अभी जो है हम लोग रिलीजिंग पर आ है स्नेक रिलीजिंग पर और हमारे पास चार साफ है दुस्तों जिसमें से तीन वे नमस कोब्रा है और एक रॉक पाइथान है तो आज का वीडियो निकल कोब्रा को छोड़ते हैं क्योंकि यह दोस्तों शिकार किया हुआ है और इसे हम लोग अभी तुरंत पकड़के आ रहे हैं हसनपूर सिताकुंड से तो चलिए इसे हम लोग निकालते हैं बड़े ही सावधानी से और रिलीजिंग सकते हैं बिक साइज का कोब्रा है यह और हमने निचर में इसे रिलीज कर दिया है हम चाहेंगे यह उधर जाड़ियों की ओर चला जाए हम इसका मूँ धर कर देते हैं दोस्तों काफी गुसे में है यह देख सकते हैं यह काफी गुसे में है साब डरा हुआ है हमसे चौक रहा है तो हम चाहेंगे यह उधर चला ज तो इसे चलने में देख सकते हैं साथियों दिक्कत हो रही है तो अपने साइज से बहुत बड़ा सिकार किया है इसने और इसे क्या है अभी छिपने के लिए जगा की जरूरत है जहां यह बैटके छिपके अपना खाना को शिकार को पचा सके क्योंकि अगर यह एक खुले में रहेगा दोस्तों तो कोई इसका शिकार कर सकता है दूसरा जी चलिए हम लोग चाहेंगे यह चला जाए तो चलिए दोस्तों इसे हम लोग जाने देते हैं अपने अगले से को रि हम लोगों ने इसे भी निकाल लिया ये भी चला गया उधर काफी तेजी से और ये हमारा तीसरा कोब्रा बिचारा पुरा सुस्त हो गया है लेकिन क्या है कि अब इसे हम लोग अच्छे माहौल में ले आए हैं यहां हम इसे रिलीज कर देते हैं तो देख सबसे हैं यह भी निकल गया और यह भी उधर ही जा रहा है तो हम लोग इसे भी बिल्कुल तंग नहीं करेंगा जाने दीजिए इसे भी और अब आये दोस्तों अपने असली साफ को हम लोग निकालते हैं जो की है इंडियन रॉक पाइसर और काफी बड़े साइज का बड़ा भी नहीं करेंगा मीडियम साइज का है लेकिन लगबाग आठ से दस पित की लंबाई है तो चलिए इसे हम लोग बड़े प्यार से निकालते हैं दोस्तों आई यह आप भी चलिए आपका भी रेजिंग ताइम हो गया है इसे क्या है दोस्तों हमने इस्ट कोलनी से अब ही यह अधर नहीं जाके उधर चला जा तो हम लोग इसे उधर घुमाते हो जख सकते हैं अभी यह एक्टिव हो गया दोस्तों कि देख सकते हैं यह बोरे में खुद से पैख हो गया है कैसा साथ हम लोग इसे खूलने लाए हैं और देख सकते हैं बोरे में फिर से पैख हो गया है यह साइद नहीं जाना चाहता है कि देख सकते हैं यह निकल गया और अब यह सही जिगार जा रहा है वरना क्या है हम लोग इसे फिर से पैख करकर दोबारा ले जाते हैं अब यह सही जगा जा रहा है जंगलों में नहीं जाके यह उपर की और जा रहा है ठील की और जहां इसे प्रोब्लम हो सकते हैं तो कि अभी से च्छिपना ज्यादा जरूरी है च्छिप जाए तो यह ज्यादा बढ़ें रहेगा और गुस्सा अभी है दोस्तों अब देखते गुस्से में किस तरह से फूकता है यह तो कि यह नीचे चला जाए लेकिन यह क्या है चलिया आप सही जगा यह जा रहा है लेकिन यह साइड से टर्म लेने के फिर में हैं हम लोग क्या है इसे हम लोग इंडियन रॉक पाइथान आजगर के नाम से जानते हैं और यह एक मीडियम साइज का पाइथन है अब यह हमने इसे सही जगा छोड़ दिया है अब दख सकते हैं आगे जंगल है ज़ड़ियां है जहां यह बड़ा सा साप छिपके रह सकते हैं अच्छे से तो साथ ही उम्मिद करते हैं आपको पसंद आगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग जय भारत